अरे ये तो बादल घुमड़ रहे हैं। माँ माँ मैं जाती हूँ, तालाब से बर्तन धो ले आती हूँ। अरे रे रे, तू क्यों जाएगी मेरी बच्ची? कहाँ है वो कलमुही, उसे निकाल। अरे रे रे, तू कलमुही अंदर क्या कर रही है? ये सारे बर्तन लेकर जा और तालाब में धो कर आ। माँ लेकिन बारिश हो रही है, तुझे कितनी बार कहा है माँ माँ मत बोला कर, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ। अरे रे रे, कहाँ से ये कलमुही, मेरी बेटी कहीं से दिखती है क्या? जा जाकर चुपचाप तालाब में धो कर आ, मेरा दिमाग मत खराब कर, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जा रही हूँ अम्मा। आज अगर मेरी माँ होती मुझे इस बारिश में यहाँ न भेजती। अरे खा ले रे, उसके आने से पहले खा ले, नजर लग जाएगी। वो आएगी तुझे खाते हुए देखेगी तो। माँ मुझे अब नहीं खाना है, मैं तुम्हें कितनी बार कहती हूँ, बार बार तुम मुझे परेशान करती रहती हो। अरे रे रे, मिल रहा है तो खा ले, कल मुही आएगी तो कुछ भी हाथ नहीं लगने देगी। क्या माँ, वो तो कुछ खाती भी नहीं है, वो तो छूती भी नहीं है, और तुम तो उसे छूने भी नहीं देती हो। अरे रे रे, देख मेरी ही औलाद अब मेरी बुराई करने लगी है। जा मर जाकर उधर उधर दूसरे कमरे में, मेरे सामने मत रह। कहाँ मर गई ये मुई, अभी तक नहीं आई है।
अरे मीनी बिटिया, इस बारिश में तुम तालाब में क्यों आ गई हो?
कुछ नहीं काका, बस ये कुछ बर्तन थे, उन बर्तनों को धोना जरूरी था ना काका, इसीलिए आ गई थी।
अरे बारिश हो रही थी, घर में ही धो लेते, तालाब में आने की क्या जरूरत थी?
नहीं, माँ ने कहा था तालाब में ही।
अरे वो तेरी माँ नहीं है, माँ माँ कह के उस पर इतना भरोसा मत किया कर।
आप भी ऐसा कहते हो, माँ भी ऐसा ही कहती है, आखिर क्या बात है?
अरे कोई बात नहीं है, मैं तो यूं ही कह रहा था। जाओ जाओ, बारिश में ज्यादा भींगो मत, भींग जाओगी तबीयत खराब हो जाएगी, जाओ।
अरे रे रे, आ गई कलमुही, इतनी देर से इंतजार कर रही थी, अब जाके आई है। हैं? वो माँ थोड़ी देर हो गई थी। हाँ हाँ, तू और तेरा देर, बस काम ना करने के बहाने चाहिए। मुझे सब पता है, तुम जैसी कव्वी ऐसी ही करती है। अम्मा भूख लगी है, जा उधर उधर कोने में जाकर बैठ, दे रही हूँ खाना। ये ले खा। अरे रे रे, कहाँ है कलमुही? सोती रहेगी क्या? उठ। हाँ अम्मा, जा खेतों में जाकर देख, थोड़ा मिट्टी की कुड़ाई करनी है। तू जाकर कुड़ाई कर, बाद में मैं आऊंगी तो वहाँ पे बीज डाल दूंगी। ठीक है अम्मा।
अरे तुम छोटी सी बच्ची यहाँ खुदाई क्यों कर रही हो? ये तो बहुत मेहनत का काम है। मीनू मौसी कहाँ है?
माँ आएगी थोड़ी देर में, अभी मैं ही यहाँ पर खुदाई करूँगी।
देखो भैरव, क्या जमाना आ गया है। हाँ वही तो, इस बच्ची पे तो बड़ा अत्याचार करती है मीनू। पता नहीं क्या सोचकर उसने ऐसा करना शुरू कर दिया है। कितनी अच्छी दोस्त थी इसकी माँ। अरे जाने दो, अब क्या कर सकते हैं। इसकी माँ ने मीनू को ही सौंपा इसे, तो क्या किया जा सकता है। चलो भाई चलो, मीनू आ जाएगी तो चार बातें सुनाना शुरू कर देगी, एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी। हाँ भैया ठीक ही कहते हो, चलो अपने खेतों में भी बहुत काम है।
अरे ये क्या है? यहाँ तो लगता है कुछ है। अरे रे, ये तो कोई घड़ा लग रहा है। अम्मा को दिखाऊंगी, अम्मा खुश हो जाएगी।
तुम इस घड़े को किसी को नहीं दिखाओगी, चुपचाप अपने कमरे में छिपा के रख दो। अरे छोटी चिड़िया, तुम तो बोल रही हो। हाँ, मैं क्यों नहीं बोलूंगी, जैसे तुम बोल रही हो वैसे ही मैं भी बोल रही हूँ। तुम सुनो, ये एक जादुई सुराही है, इससे जो तुम मांगोगी वो तुम्हें मिलेगा, लेकिन इसे किसी के सामने मत आने देना। बिल्कुल, अगर ऐसा है तो मैं इसे छिपा कर रख दूंगी। अभी तो अम्मा आने वाली होगी, मैं जाती हूँ, पहले इसे छिपा देती हूँ। अरे रे रे, ये कलमुही तो कहीं नहीं दिख रही है। क्या हुआ? खेत आई थी, कहाँ चली गई है? अम्मा मैं तो यहीं थी। अरे रे, कहाँ यहाँ थी? अम्मा थोड़ा तालाब चली गई थी पानी पीने के लिए, प्यास लगी थी। बड़ा आई पानी पीने के लिए, प्यास लगी थी। चलो यहाँ काम करो। अम्मा थोड़ा सा चावल मुझे भी। चुप कर, जो है वही खा, मेरे पास ज्यादा चावल नहीं है। मुन्नी बिटिया तू थोड़ा और ले ले। नहीं माँ, मैं नहीं लूंगी, मेरा पेट भरा हुआ है। तुम दीदी को दे दो ना, दीदी भी तो मांग रही है। नहीं नहीं, उसके लिए नहीं है मेरे पास।
अरे कहाँ हो मीनू, बाहर निकलो।
अरे रे रे, ये कमीना अभी कैसे आ गया? अरे मुखिया, क्या बात है, इतनी रात गए क्यों आया है?
अरे मीनू, शायद तू भूल गई है।
अरे क्या भूल गई हूँ?
शायद भूल गई है कि तूने मेरे से ब्याज में पैसे लिए थे। वो पैसे अब वापस करने का समय आ गया है, उन पैसों को वापस करो।
अरे रे रे, अभी तो मुखिया जी पैसे नहीं है, पैसे खत्म हो चुके हैं मुखिया जी, अभी थोड़ा सा रुक जाओ।
अरे 2 दिन का वक्त दे रहा हूँ, 2 दिन में पैसे नहीं ला पाई ये घर छोड़ना पड़ेगा, ये घर मेरा हो जाएगा।
अरे रे रे, ये क्या कह रहे हो मुखिया, ये घर तो मेरा पुश्तैनी घर है, अब बरसों से हम यहाँ रह रहे हैं, तुम ऐसा नहीं कर सकते।
अरे चुप कर बुढ़िया, जिसे नहीं पता हो उसे बताना, मुझे सब पता है। ये घर तुम्हारा कब से हो गया? ये घर तो मीनी की अम्मा का है जो उसे तुझे सौंप कर गई थी, और तू हमेशा उसे परेशान ही करती है। उसके घर में रह रही है और उसी को परेशान करती है। मुझे कोई लेना देना नहीं है तुम लोगों से और तुम्हारी कहानियों से। मुझे बस मेरा पैसा चाहिए।
अरे रे रे, दे दूंगी तेरा पैसा, जा। अरे ये पैसे कहाँ से आएंगे? धंधा भी मंदा चल रहा है, फसल भी तैयार नहीं हुई। क्या हुआ अम्मा, क्यों परेशान हो? अरे रे रे कलमुही, क्यों परेशान रहूंगी? हाँ, अब तो ये छत भी नहीं रहेगी हमारे सर पे। दीदी, मुखिया जी आए थे, उन्होंने कहा है ब्याज के पैसे नहीं दिए तो घर छोड़ देना होगा। अम्मा इसीलिए परेशान है। अब बस इतनी सी बात, मैं पैसों की व्यवस्था कर दूंगी। दीदी तुम कहाँ से करोगी? जहाँ से भी करूंगी छोटी, लेकिन तू अम्मा को मत बताना। अच्छा मैं नहीं बताऊंगी। खड़े, मुझे ढेर सारे सिक्के चाहिए, मुझे मुखिया का ब्याज चुकाना है, मेरी मदद करो। मुन्नी ये ले, तू अम्मा को दे देना, लेकिन मेरा नाम मत लेना। दीदी लेकिन अम्मा पूछेगी इतने पैसे कहाँ से आए। अरे तू कह देना पीछे जो सब्जियों का बागान है ना, उसके खुदाई से मिले हैं। अच्छा ठीक है। अरे रे, ये क्या है? मैं कोई सपना तो नहीं देख रही। अरे बच्चों, तुम लोग इतने पैसे कहाँ से लेकर आए? मुन्नी तुझे कहाँ से मिले? अम्मा वो पीछे ना मैं एक पौधा लगा रही थी, उसी के पास मिले। अरे वाह, ये तो मेरी सारी तकलीफ दूर कर देगी। अब भी जाती हूँ, उस मुखिया के मुंह पर पैसे मार आती हूँ।
अरे मीनू, इतनी जल्दी ये सारा पैसा कहाँ से ले आई तुम?
अरे तुम आम खाओ कमीने, गुठलिया मत गिनो।
अरे मौसी, तुम गांव की मौसी होगी लेकिन मेरे से चालाक नहीं होगी। पता तो मैं कर ही लूंगा आखिरकार कहाँ से ला रही हो ये सारा माल। सब हिसाब किताब होगा।
अरे ठीक है ठीक है, जा, जब जो होगा देखा जाएगा।
ये काम मुन्नी का तो नहीं है, मुझे खूब अच्छे से पता है। कुछ तो बात है, मुझे अपने ही घर पे नजर रखनी होगी। कहानी मेरे ही घर से शुरू हो रही है, कोई ना कोई घर में ही है जो ये पैसे ला रहा है, कहीं मिनी तो नहीं है। मुझे आज अम्मा की याद बहुत आ रही है, काश मेरी माँ आज होती, मुझे बहुत अच्छा लगता। अच्छा तो ये बात है। माँ मैं जाती हूँ, बर्तन धो आती हूँ। अरे रे रुक, यहाँ पर तुम दोनों पहले अच्छे से खाना खा लो, तब कहीं जाना। मैं सब जान रही हूँ, तूने मेरी बड़ी मदद की। मैंने तो हमेशा तुझे परेशान ही किया, तुझे कभी अपना नहीं माना, लेकिन तूने अपने परिवार की तरह हमें माना और इस घर में भी रहने दिया। अम्मा तुम क्यों पुरानी बातों को याद कर रही हो? अब तो सब कुछ अच्छा है ना, तुम भी तो बहुत अच्छी हो।
अब मीनू मौसी बहुत ही अच्छे से रहने लगी थी। अब किसी को किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं।
अरे रे रे झुमरी क्या कर रही है? अरे पकौड़े तल रही हूँ, खाएगी क्या? अरे ऐसा मजाक क्यों कर रही है, तू तो बैठी हुई है। अरे जब देख रही है तो क्यों ऐसे सवाल कर रही है? अच्छा बड़ी मस्खरी सूझ रही है तुझे। और बताओ मीनू, कैसे आना हुआ मेरे घर? अरे रे रे क्या कहूँ, गांव वाले हैं ना, कुछ से कुछ कहते रहते हैं। क्या कहते हैं गांव वाले? अरे गांव वाले कहते हैं तू अपने बेटे का ब्याह कब करेगी? अरे बेटा मेरा और परेशान गांव वाले हो रहे हैं और तू हो रही है, ये क्या गजब है, तू क्यों परेशान हो रही है? अरे रे रे मेरा तो काम ही ये है झुमरी, क्या करूं, मेरे पेट में बात नहीं पचती है। हाँ जानती हूँ मैं, लेकिन मैं अपने बेटे का ब्याह अच्छे घराने में कराऊंगी, अच्छी खूबसूरत कौवी देखूंगी, उसके बाद करवाऊंगी।
अच्छी खूबसूरत कौवी हैं? अरे कौवी भी कहीं खूबसूरत होती है, सारी तो काली कलूटी होती है। तूने अपनी शक्ल आईने में नहीं देखी है क्या? देख मीनू, ये सब मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तू मेरे से मजाक कर वो ठीक है, लेकिन मेरे होने वाली बहू के बारे में उल्टी सीधी बात मत कर। अरे रे रे, तू तो बुरा मान गई, लेकिन मैंने तो सच ही कहा ना, सारी कौवी तो काली ही होती है। इसमें सुंदर और बदसूरत वाली क्या बात है? अरे बात है मीनू, देख अच्छे घर से आएगी, पैसे लेकर आएगी। मेरा एक अकेला बेटा है और अच्छे घर वाले होंगे तो मेरे बेटे की मदद भी करेंगे ना। सोच तो तू तो सोचती ही नहीं है, बेअकल है एकदम। देख लेना झुमरी, कहीं इसी आसरे में तेरा बेटा बूढ़ा ना हो जाए। अरे धत, चल यहाँ से निकल। जब आती है उल्टी पुल्टी बातें करती है, मेरा बेटा बूढ़ा क्यों हो जाएगा? जा रही हूँ। गांव वालों के पेट में दर्द हो रहा है। हाँ, मेरे बेटे को देखकर। मेरा बेटा कितना सुंदर छैल छबीला है, हैं? मुझे क्या कमी है? इतने सारे मेरे खेत हैं, मेरे पास घर है, मछलियों से भरी तालाब है, हैं? मुझे कौन नहीं देगा अपनी बेटी? मैं तो कल चाहूँ तो कल ब्याह हो जाएगा मेरे बेटे का। ये गांव वाले भी ना अजीब हैं। मेरा बेटा आता होगा, मैं खाना बनाकर रखती हूँ, मेरे बेटे को गरम गरम खाने में मजा आता है।
अरे कालू भैया आ जाओ आ जाओ। अरे क्या बात है भैरव, मिठाई का डब्बा लिए आए हो? अरे हाँ भाई, तुम चाचा बन गए हो, उसी का डब्बा है ये। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अरे भैया, मैंने तो शादी कर ली, तुम कब शादी करोगे? अरे कर लूँगा, जब मेरी माँ मेरे लिए लड़की पसंद कर लेगी तो मैं कर लूँगा। तब तो हो गई तुम्हारी शादी। झुमरी काकी कैसी है ये सभी को पता है। हाँ, वो तो तुम्हारे लिए हीरे जवाहरात जड़ी कौवी ढूंढ रही होगी, अब वो तो मिलने से रही। देख भाई, मैं अपनी माँ के खिलाफ एक शब्द नहीं सुन सकता। मिठाई खिलाना है खिला और यहाँ से निकल। अरे भैया, मैं तो मजाक कर रहा था, ये लो खुशी का मौका है, मैं जाता हूँ दूसरे पंछियों को भी मिठाई देता हूँ।
अरे बेटा, इतनी देर कैसे हो गई?
अरे माँ, थोड़ा सा काम बचा था, सोचा ख़त्म ही कर लूँ तो कल से बुआई का काम शुरू कर दूंगा। कितने दिनों तक कुड़ाई करता रहूँगा।
हाँ ठीक सोचा बेटा, सही ही सोचा है। लेकिन तू तो दोपहर को खाने भी नहीं आया। मैंने देख तेरे लिए कितने सारे पकवान बना कर रखे थे।
अच्छा माँ, अभी खा लूँगा, निकाल दो खाना। माँ, इतना सारा खाकर मैं क्या करूँगा, इतने में तो मेरा पेट फट जाएगा। थोड़ा बहुत ही खाऊंगा। आज भैरव आया था, भैरव ने भी मिठाइयाँ खिला दी है।
भैरव ने किस बात की मिठाई खिलाई?
अरे माँ, उसके घर लल्ला हुआ है, शायद उसकी मिठाई होगी।
हाँ वो क्यों नहीं खिलाएगा, मुझे चिढ़ा रहा है। कोई बात नहीं है, मैं भी अपने बेटे का ब्याह करूंगी। गांव के सारे लोग देखेंगे मेरे बेटे का ब्याह, इतने अच्छे जगह करूंगी।
अच्छा माँ, मैं खाना खा चुका हूँ, सोने जा रहा हूँ माँ, और देर तक नहीं बैठ सकता।
अच्छा ठीक है बेटा, जा।
माँ, मैं जा रहा हूँ खेतों पर, हो सकता है दोपहर को ना आऊँ तो तुम ही आ जाना।
अच्छा ठीक है, मैं आ जाऊंगी।
अरे बड़ी जोर की प्यास लगी है, आसपास तो पानी भी नहीं दिख रहा है। जंगल में जाता हूँ और थोड़ा गहराई में जाकर देखता हूँ कहाँ है पानी। अरे वाह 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 वाह, एकदम साफ पानी है, पीकर मन तृप्त हो जाएगा। जाता हूँ इस तालाब के पास। अरे ये क्या हो गया, इस तालाब का पानी कहाँ चला गया? अब ये क्या जादू है, ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अरे अब मुझे प्यास लगी है, अब बहुत ज़रूरों की प्यास लगी है, ये क्या हो रहा है?
अरे तुम कौन हो?
मैं तो इस जंगल की युवरानी हूँ, तुम कौन हो?
मैं तो प्यास लगी थी तो इस तालाब के पास पानी पीने आया था, पर इसका तो पानी ही सूख गया।
अच्छा, पानी सूख गया है। हाँ, अगर पानी चाहिए तो तुम्हें मेरी बात माननी होगी।
तुम्हारी कौन सी बात माननी होगी मुझे?
देखो, इस जंगल में सूखी लकड़ियों की कमी हो रही है। इस जंगल से ढूंढ ढूंढ कर अगर तुम 100 मन सूखी लकड़ियां जमा कर दोगे तो फिर मैं तुम्हें पानी दे सकती हूँ।
ये क्या बात हुई? 100 मन लकड़ियां जमा करने में तो मैं खुद ही मर जाऊंगा। एक छोटा सा कौवा हूँ, कितनी लकड़ी इकट्ठा कर पाऊंगा?
वो तुम देख लो, अब तुम्हारी मर्जी, प्यास से मरना है या काम करके मरना है।
अरे मैं लकड़ियां ढूंढता हूँ, अब तो जंगल के काफी बीच में आ गया हूँ, वापस भी नहीं जा सकता। मुझसे नहीं होगा।
अरे ये तो बेहोश हो गया, होश में आ जाओ।
अरे ये क्या, बारिश कैसे शुरू हो गई? अरे तुम कोई जादुई तो नहीं हो? कैसी कैसी हरकतें कर रही हो, देखकर लग रहा है जैसे जादू वाली बात हो।
बस जादू ही समझ लो।
चलो इस बारिश की बूंदों से मेरी प्यास तो बुझ गई। चलता हूँ अपने खेतों में, काम करना है।
अच्छा, तुम्हारे खेतों को पानी की जरूरत है क्या? मैं साथ चलूं?
हाँ हाँ, अगर तुम चलोगी तो बड़ा अच्छा होगा। तुम तो जादुई शक्तियों में माहिर हो, मेरे खेत में पानी ला सकती हो।
हाँ, वो तो ला सकती हूँ, बोलो तो चलूं।
हाँ हाँ चलो।
ये लो, तुम्हारे खेत भीग चुके हैं, बारिश भी अच्छी हो चुकी है।
एक बात कहूँ?
क्या? अब मुझे बहुत देर हो रही है, मैं वापस जा रही हूँ।
कल तुम फिर आओगी क्या यहाँ पर मेरे खेतों में पानी के लिए?
तो तुम्हें कल भी यहाँ बारिश चाहिए?
हाँ, अगर बारिश हो जाती तो बहुत अच्छा होता।
अरे क्या बात है, आज बड़ा खुश नजर आ रहा है।
नहीं माँ, कुछ नहीं, बस खेतों में पानी आ गया है तो अब बीज बोऊंगा, जल्दी जल्दी हमारी फसल तैयार हो जाएगी। अरे आ गई तुम, मैं तो बहुत देर से इंतजार कर रहा था।
आ तो गई हूँ, पर बारिश आज बहुत ज़्यादा नहीं होगी क्योंकि मुझे जल्दी जाना है।
अच्छा ठीक है।
अच्छा अब मैं जा रही हूँ।
और ठीक है जाओ। ऐसा नहीं हो सकता है कि तुम मुझसे ब्याह कर लो, मेरे ही घर में रहो।
ऐसा हो सकता है, लेकिन तुम्हें मेरे पिता से बात करनी होगी।
देखो, मुझे तो तुम्हारा नाम भी नहीं पता है, लेकिन तुम बारिश कराती हो। मैं तुम्हारा नाम बिजली रखता हूँ, मैं तुम्हें बिजली बुलाऊंगा।
अच्छा ठीक है।
माँ, माँ कहाँ हो तुम?
अरे आ रही हूँ। अरे ये क्या है?
माँ, ये तुम्हारी बहू है।
अरे तूने मुझे बताया भी नहीं, तूने ब्याह कर लिया, ये कैसी बात है? हाँ, मैंने इतने दिनों तक तेरा धूमधाम से ब्याह करने का इंतज़ार किया और आज तू यहाँ पर ब्याह करके आ गया है और कह रहा है ये बहू है। मुझे नहीं चाहिए ऐसी बहू। तुम दोनों इस घर से निकल जाओ, तुम दोनों को इस घर में कोई जगह नहीं होगी। हाँ, मैंने कितना कुछ सोचा था, बहुत सारा दहेज, बहुत सारी चीज़ें, दावत, बहुत सारी चीज़ें सोच रखी थी। तुम दोनों ब्याह करके आ गए। अब बिल्कुल नहीं, इस घर में मैं घुसने नहीं दूंगी, जाओ यहाँ से।
अरे भाई कालू, ये तो होना ही था, मुझे पता था झुमरी काकी बहुत देर कर रही है। ऐसा करता हूँ, मेरा एक घर खाली पड़ा है, तू चाहे तो अपनी पत्नी के साथ वहाँ रह सकता है।
बिजली, गांव वाले बहुत परेशान हैं, बारिश नहीं हो रही है, क्या तुम अपनी शक्तियों से बारिश करवा दोगी?
तो आज इतने दिनों बाद मेरी शक्तियों की जरूरत पड़ गई है। अच्छा, मैं बारिश करवा दूंगी। अरे रे रे, क्या कर रही है कलमुही?
देखो मीनू, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, आज कोई मजाक मत करना।
अरे रे रे, तू तो पगली है, पहले भी पगली थी, आज भी पगली है, एकदम मूर्ख, महामूर्ख।
क्या हो गया, तू मुझे ऐसे क्यों?
देख तेरी बहू कितनी शक्तियां हैं उसमें। उसने आज गांव वालों के खेतों में पानी बरसाया है। तेरी किस्मत कितनी अच्छी है, तू सोने चांदी के पीछे पड़ी हुई है और तेरे पास तो ऐसी बहू है जिसके पास जादुई शक्तियां हैं। तू मूर्ख नहीं है तो क्या है फिर?
झुमरी सोचने लगती है। हाँ, तू ठीक ही कह रही है, मैं ही बेवकूफ थी।
एक नंबर वाली। चल अब जाके अपने बेटे और बहू को घर ले आ। जो जादुई शक्तियों से बारिश करा सकती है वो तो बहुत गुणवंती है, तुम्हारे घर को सुख से भर देगी।
ठीक कह रही है तू, मैं जाकर उसे ले आती हूँ। अब कालू बिजली सुखी से रहने लगे थे अपनी माँ के साथ।